देते हुए धवन ने कहा कि Article 370 को रिमूव करना प्रेसिडेंट्स रूल के पावर के बहुत आगे चला गया था। हालांकि इस आर्ग्यूमेंट से सीजीआई खुश नजर नहीं आए। खन्ना ने धवन को समझाते हुए कहा, There is a difference between existence of power and abuse of power, thus let us not confuse it. 2 अगस्त से चली आ रही Article 370 के रिमूवल के खिलाफ की फाइनल Hearing को आज छठा दिन हो गया है। आज ऐसी कौन सी आर्ग्यूमेंट सामने आई जिसमें जस्टिस खन्ना कहने पर मजबूर हो गए कि एग्जिस्टेंस ऑफ पावर और अब्यूज ऑफ पावर में बहुत फर्क है। और Hearing के अंत में सीजीआई डीवाई चंद्रचूड़ ने पिटिशनर से क्या मांग की, इस वीडियो में आज हम चर्चा करेंगे। A bench of Chief Justice of India D.Y. Chandrachud, Justices Sanjay Kishan Kaul, Sanjeev Khanna, B.R. Gavai and Suryakant have been fixed to hear this matter. आज पेश हुए सीनियर एडवोकेट धवन को दो घंटे का टाइम अलॉट किया गया था और वहीं दूसरी ओर सीनियर एडवोकेट दुष्यंत दावे को चार घंटे का टाइम। ट्वेंटी ऑड पिटिशंस की सुनवाई के लिए सिक्सटी आवर्स का टाइम Supreme Court ने रिटन सबमिशंस के बाद तय किया था। इसमें से ten hours each senior advocates Kapil Sibal और गोपाल सुब्रमण्यम को मिले थे। पांचवें दिन की Hearing में पेश हुए एडवोकेट जफर शाह को आठ घंटे का टाइम अलॉट किया गया था। आपको ये बताना ज़रूरी होगा कि सारे एडवोकेट्स इस बात को दर्शा रहे हैं कि Article 370 को जिस तरीके से रिमूव किया है वो गलत और इनवैलिड है। जैसा कि आप सभी को ध्यान है, सीनियर एडवोकेट kapil sibal ने Hearing के पहले तीन दिन लिए थे और अपने आर्ग्यूमेंट्स पेश किए थे और उनका मानना था कि Jammu and Kashmir constituent assembly dissolve होने से Article 370 परमानेंट हो गया था। पिछले वीडियोस में हमने देखा है कि सिब्बल ने कितने इंटरेस्टिंग आर्ग्यूमेंट्स कोर्ट के सामने रखे थे। अगस्त नौ, जो कि Hearing का चौथा दिन था, ने सीनियर एडवोकेट गोपाल सुब्रमण्यम के आर्ग्यूमेंट सुने थे। आपको बता दें कि एडवोकेट गोपाल ने कोर्ट को वर्चुअली ज्वाइन किया था और वो कोर्ट में मौजूद नहीं थे। उन्होंने ये साफ किया था कि यूनियन प्रेसिडेंशियल ऑर्डर के थ्रू Article 370 को रिमूव नहीं कर सकती है और ऐसा करना Article 356 को गलत तरीके से इंटरप्रेट करना होगा। The top court then remarked that the Constitution of Jammu and Kashmir is not mentioned anywhere in the Constitution of India and the only document which is binding on the Indian Constitution is the Indian Constitution itself. पांचवें दिन की Hearing में जफर शाह ने बोला कि जम्मू और कश्मीर को अच्छे और सही तरीके से इंडिया के साथ मर्ज नहीं किया गया है, जिस पर सीजीआई ने उन्हें समझाते हुए बोला कि जम्मू और कश्मीर इंडिया का पार्ट ऑलरेडी बन चुका है। पांचवें दिन की Hearing में कुछ समय बाकी रहने की वजह से कोर्ट ने सीनियर एडवोकेट राजीव धवन के भी आर्ग्यूमेंट सुने। हालांकि समय बहुत जल्दी समाप्त हो गया था। आपको बता दें कि वे जम्मू और कश्मीर पीपल कॉन्फ्रेंस की ओर से पेश हुए थे। उन्होंने अपने आर्ग्यूमेंट्स में इंडियन हिस्ट्री की बात की और कहा कि स्टेट का कंकरेंस लेना बहुत ज़रूरी होता है और बहुत ही इंस्टेंसेस में ऐसा किया भी गया है। छठे दिन की Hearing उन्होंने इधर से ही स्टार्ट करते हुए Supreme Court को याद दिलाते हुए कहा कि उनका जो मानना था कि इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन से जम्मू एंड कश्मीर की सोवरेनिटी खत्म हो गई है, वो गलत है।
He stated, Our submission on this is that as far as the instrument of accession is concerned, it deals with external sovereignty. That is lost with a few exceptions here and there, but internal sovereignty is not lost. Article 370 was a substitute to the standstill or merger agreement without which we are lost. अपने आर्ग्यूमेंट को आगे बढ़ाते हुए उन्होंने इस बात पर फोकस किया कि एक स्टेट के लिए उसकी ऑटोनॉमी बहुत इंपॉर्टेंट होती है और उसके बिना सब कुछ बिखर जाता है। ऑटोनॉमी को बहुत इंपॉर्टेंट बताते हुए उन्होंने इस बात पर भी जोर दिया कि ये इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के फेडरलिज्म का एक बेसिक स्ट्रक्चर है। He stated, Our constitution doesn't shy away from creating autonomous states. Autonomy of state is fundamental to our constitution. Autonomy is not alien to our constitution. Dhawan ने अपनी बात बढ़ाते हुए कहा कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन दुनिया का सबसे डाइवर्स कॉन्स्टिट्यूशन है। इस बात पर सहमति जताते हुए जस्टिस कौल ने कहा, You are right, it's possibly more diverse than the whole of Europe combined. इस बात को और आगे बढ़ाते हुए धवन ने कहा कि इंडिया सिर्फ एक असिमेट्रिक फेडरेशन नहीं बल्कि एक मल्टी सिमेट्रिक फेडरेशन है। He stated, Indian Constitution is multi-symmetrical, of which Jammu and Kashmir is a part. Dhawan ने अपना आर्ग्यूमेंट बढ़ाते हुए कहा कि Article 370 ने जम्मू एंड कश्मीर को इंटरनल सोवरेनिटी दी थी, जिसे अगर डिसमिस किया जाएगा तो इसका मतलब ये निकलेगा कि एब्रोगेशन के पहले लगाया हुआ प्रेसिडेंट रूल अपने काम में फेल हुआ था, जिससे ये साफ होता है कि Article 370 को हटाने की कोई ज़रूरत नहीं थी। हालांकि धवन की इस आर्ग्यूमेंट ने सीजेआई को उनसे सवाल पूछने पर मजबूर कर दिया। उन्होंने पूछा, How do we deal with Article 356 1C? So the President has the power to suspend certain provisions of the Constitution during the operation of proclamation under Article 356. इस पर सीजेआई को जवाब देते हुए धवन ने कहा कि Article 370 को रिमूव करना प्रेसिडेंट्स रूल के पावर के बहुत आगे चला गया था। हालांकि इस आर्ग्यूमेंट से सीजेआई खुश नजर नहीं आए। इसके बावजूद भी धवन ने अपने आर्ग्यूमेंट के फेवर में बोला कि प्रोविजो को आर्टिकल 3 के मैंडेटरी प्रोविजंस के साथ पढ़ना जरूरी था, क्योंकि ये प्रेसिडेंट को बहुत वाइड रेंजिंग पावर्स देती है। He said, during the President's rule, Articles 3 and 4 cannot be invoked as they have conditionality attached, and the conditionality lies with the state legislature. And here the legislature was parliament and the governor became the president. हालांकि इस आर्ग्यूमेंट से जस्टिस खन्ना खुश नजर नहीं आए। उनका मानना था कि आर्टिकल 3 और 4 को इतना ब्रॉड मीनिंग देना बहुत गलत रहेगा। He said, such a broad proposition on Articles 3 and 4 may not be acceptable. There may be situations which may not be able to be postulated. इस बात पर धवन ने उन्हें समझाते हुए कहा कि पार्लियामेंट भी एक लेजिस्लेचर ऑफ स्टेट की जगह नहीं ले सकता और ऐसा करना एक बहुत नैरो प्रपोजिशन हो जाएगा। हालांकि जस्टिस खन्ना ने धवन को समझाते हुए कहा, There is a difference between existence of power and abuse of power, thus let us not confuse it.
एडवोकेट धवन ने अपने लास्ट लेग ऑफ आर्ग्यूमेंट में ये भी कहा कि जम्मू और कश्मीर स्टेट को दो यूनियन टेरिटरीज में डिवाइड करने के लिए आर्टिकल 239 और 239 ए ए का रेफरेंस लेना बहुत ज़रूरी था। He stated, Jammu and Kashmir is not a dead horse. The autonomy of a state cannot be wished away like this just because this government says, okay, the provision was taken away. The autonomy of a state is fundamental to the Indian Constitution. उन्होंने अपने आर्ग्यूमेंट्स को कंक्लूड करते हुए कहा कि अगर गवर्नमेंट के पावर्स को चेक में नहीं रखा जाएगा तो ऐसा किसी भी स्टेट के साथ हो सकता है। Hearing में समय बाकी रहने की वजह से बेंच ने सीनियर एडवोकेट दुष्यंत दावे के भी आर्ग्यूमेंट सुने। आपको बता दें कि इन्हें 4 आवर्स ऑफ आर्ग्यूमेंट टाइम अलॉट किया गया है। उन्होंने जम्मू और कश्मीर की हिस्ट्री बताते हुए कहा कि आर्टिकल 370 उसके स्पेशल स्टेटस का एक प्रॉमिस था और उसे रिमूव नहीं किया जा सकता था। He said, Article 370 is unusual draftsmanship. It is temporary by object, the purpose. Once that purpose is subserved, nothing remains for the president to exercise. उन्होंने ये भी बोला कि कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म हमेशा नेशनल इंटरेस्ट के ऊपर आएगा और इसी मामले में अगर कोर्ट्स भी फैसला देंगे तो सही रहेगा। He stated, Let us assume that today this decision is in national interest, but the next decision may not be in national interest. That is why the court needs to step in, lay down a law so that the constitutionalism comes to play and this is not repeated anywhere else. और इसी के साथ Hearing का समय समाप्त हो गया। हालांकि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने पिटिशनर से निवेदन किया कि वे अपना समय आपस में ऐसे बांट ले कि पिटिशनर्स की साइड ट्यूसडे 22 अगस्त तक समाप्त हो जाए। सीजीआई को उम्मीद थी कि शायद पिटिशनर्स की साइड थर्सडे 17 अगस्त तक अपने आर्ग्यूमेंट्स पेश कर देगी, पर ऐसा नहीं होने पर उन्होंने ऐसा बोला है। ट्यूसडे तक पिटिशनर्स की साइड खत्म होने पर कोर्ट रिस्पॉन्डेंट्स की भी साइड सुनेंगे। फिर कोर्ट की बातों से ये साफ जाहिर है कि पिटिशनर्स के पास अब बस 2 दिन का समय है अपने सारे आर्ग्यूमेंट्स पेश करने का। To keep yourself updated with this segment of legal news, keep following Law Chakra.